हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका अपने YouTube channel financial with Gopi Krishna में पुनः स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे क्या mutual Fund में हर बार KYC करनी पड़ती है। ऐसे प्रश्न आप लोगों में से भी कई लोगों ने पूछे और हर एक व्यक्ति की जानने की इच्छा होती है कि हमको KYC हर बार करनी है या कब कब करनी है या नहीं करनी है। इस विषय में हम विस्तार से चर्चा करेंगे जिससे किसी के सामने किसी भी तरह की दुविधा न हो। देखिए, 1 अप्रैल 2024 से KYC से संबंधित एक चेंजेज आया है। अगर किसी की KYC वैलिडेट नहीं है तो उसको पहले वैलिडेट करना होगा। पहली चीज़, KYC होती क्या है और कैसे बनती है। KYC का मतलब होता है, फुल फॉर्म होता है नो योर क्लाइंट्स। अपने कस्टमर, अपने क्लाइंट्स के विषय में जानिए, नो योर क्लाइंट्स। उसमें आपके क्लाइंट्स की या जो जिसकी KYC बननी है उसका PAN, Aadhaar, email ID, mobile number, ये सारी चीज़ें अपडेट होती हैं। उसका टैक्स स्टेटस क्या है, पीएमएलए तो नहीं लागू है उसके ऊपर, या एनआरआई क्लाइंट्स तो नहीं है, ये सारी चीज़ें उसमें मेंशन होती हैं कि उसका टैक्स स्टेटस क्या है। इसके विषय में हमने पहले भी एक वीडियो बनाया, चाहे तो आप उसमें पूरी डिटेल्स देख सकते हैं। अब हम KYC अगर कोई व्यक्ति चाहे तो कैसे चेक करें। वो इन्वेस्टमेंट तो अपना करना चाहता लेकिन KYC चेक कैसे करे। केआरए की साइट पे civil K R A dot com आप लिखिए, यहाँ पे जाइए। केआरए का मतलब ये होता है K R A KYC registration agency. इनकी साइट पे आप जाइए, वहाँ पे कई ऑप्शंस मिलेंगे। एक ऑप्शन मिलेगा इन स्टेट KYC इंक्वायरी, उस पर आप क्लिक करिएगा, अपना पैन नंबर लिखिएगा, नीचे एक जगह लिखिए क्लिक करके आ रहा I am not robot robot उसको टिक करिए। कुछ इमेज आएंगी, उसको आप जो सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद देखेंगे सबमिट का ऑप्शन आएगा, सबमिट कर दीजिए। आपकी KYC अगर बनी होगी तो वो दिखा बता देगा कि आपकी KYC बनी है। अगर KYC नहीं बनी है तो कह देगा KYC not found. अगर KYC not found तो आपको KYC अपनी बनानी होगी। बनाने के लिए आप इसी की साइट से भी जा कर के बना सकते हैं या किसी mutual Fund कंपनी की साइट पे जा कर के बना सकते हैं। कैम्प्स और कार्वी जो आरटी हैं उनकी साइट पे भी जाके बना सकते हैं, कहीं से भी बना सकते हैं। अगर दिक्कत हो आप अपने जो आपका वित्तीय सलाहकार या जिससे निवेश करना चाहते हैं उससे कहिए तो वो भी आपकी KYC बनवा देंगे। हाँ, जिन लोगों ने stock Market में इन्वेस्टमेंट कर रखा है या उन तो उनकी KYC ऑलरेडी बनी हुई होगी, डालेंगे तो आपको दिखा देगा। stock Market की KYC और mutual Fund में दोनों एक ही KYC काम करती हैं। लेकिन 1 अप्रैल 2024 से चेंजेस क्या आया, ये सभी लोगों को इन्वेस्टमेंट करने के पहले एक बार देख लीजिएगा।
जब स्टेटस चेक करेंगे तो वहाँ पे दो चीज़ लिख के आएंगी, एक तो रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड KYC रजिस्टर्ड और दूसरा जो है KYC वैलिडेट। अगर रजिस्टर्ड आ रही है तो इसका मतलब आप सिर्फ उन्हीं mutual Fund कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे जहां पे आपका फोलियो इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी है। और अगर जहां पे बिल्कुल नया आपका इन्वेस्टमेंट होगा जिस mutual Fund कंपनी में, उसके लिए पहले आपको अपनी KYC वैलिडेट करानी होगी। तो KYC वैलिडेट कैसे करें? पहला चेंज यही है, सबसे बड़ा चेंजेस। जिन लोगों को नहीं मालूम है तो वो इस विषय को देख लें और अपनी KYC चेक कर लें। अगर वो वैलिडेट का ऑप्शन नहीं आ रहा तो अपने एडवाइज़र से बोल करके उसको वैलिडेट करवा लें, या अपना जो है किसी भी तरह से कोई भी माध्यम हो सकता, कुछ भी नहीं तो आप K R A dot civil K R A dot com पर जाइए, यहाँ पे KYC वैलिडेशन का ऑप्शन आता है, उसमें जा कर के भी आप अपनी KYC को वैलिडेट कर सकते हैं। लेकिन ये वही लोग कर पाएंगे जो इंटरनेट या डिजिटल मीडिया से अच्छी तरह से परिचित हैं। और जिन लोगों को दिक्कत आ रही है वो अपने वित्तीय सलाहकार के पास जाइएगा, वो आपकी KYC अवश्य वैलिडेट करा देंगे। और जब आपकी KYC वैलिडेट हो जाएगी तो उसके बाद आप जहां पे भी चाहें, जिस mutual Fund कंपनी में चाहें, अपना आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो KYC वैलिडेशंस के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट्स होगी, ये भी एक प्रश्न सबके दिमाग में आएगा। और हमारा KYC नंबर क्या होगा, मुझे KYC नंबर ही नहीं मालूम। KYC तो ऑलरेडी बनी है लेकिन KYC नंबर क्या है ये नहीं मालूम। देखिए, KYC नंबर आपका हमेशा पैन नंबर ही होगा। जो आपका पैन नंबर है वही KYC नंबर होगा। इसमें कंफ्यूज होने की किसी भी तरह की गुंजाइश नहीं रखनी चाहिए। और आप अपने इसमें वही वैलिडेशन में डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जो आपकी नई KYC बनाने में लगते हैं। अच्छा, KYC और कब कब चेंज करनी चाहिए? मान लीजिए आपका email ID, mobile number change हो गया, कई फोलियो में आपका इन्वेस्टमेंट है, या आपका एड्रेस चेंज हो गया, उसको चेंज करने के लिए भी आपको अपनी KYC मॉडिफाई करानी होगी, तभी सब कहीं चेंज हो पाएगा। आप KYC अपनी मॉडिफाई नहीं कर रहे हैं और चाहते हैं कि मेरा एड्रेस चेंज हो जाए, तो एक बार तो एएमसी में या mutual Fund कंपनी में चेंज हो जाएगी, लेकिन जब वो ऑटो प्रोसेस होगा तो वो फिर से वही एड्रेस लेगा जो आपका KYC में है। तो इसलिए इन सभी चीज़ों में KYC आपको अपडेट करनी होगी। और अगर आपकी KYC वैलिडेटेड है, वैलिडेट है तो आपको हर बार KYC बनाने की आवश्यकता नहीं। आप जहां पर चाहें, जब चाहें अपना इन्वेस्टमेंट बड़ी आसानी से कर सकते हैं। हाँ, लेकिन ये KYC आपकी बैंक डिपॉजिट या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पे नहीं चलेगी, इंश्योरेंस में भी नहीं चलेगी। ये KYC अभी आपकी सिर्फ mutual Fund और stock Market में ही चलेगी।
यहाँ पे आपको एक ही बार KYC बनानी है और दूसरी जगह आपको, जैसे आज आपने एलआईसी में इंश्योरेंस लिया, कल आपने एचडीएफसी में लिया, तो वहाँ पे हर जगह आपको अलग-अलग अपनी KYC बनानी पड़ेगी। आगे आने वाले समय में हो सकता कि गवर्नमेंट कुछ ऐसा करे कि एक ही KYC सभी जगह काम करे। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इसको जा लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा देखें, दूसरे लोगों तक भेजें। जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with gopi Krishna को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।